अस्सलाम उलेकूम सस्यकाल नमस्ते आदा आप तो कैसे हैं आप लोग अभी सुडियों बात करेंगे सौधी अरब की बहुत सारी न्यूज है मक्का मदीना में उम्रह हच करने के लिए आप लोग जाते हैं फोटो लेते हैं नया कानून आया है पलस नौकरानी की शादी की देखी है और अब तक आपने हमारे चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया है तो चेक कर लो सब्सक्राइब कर लो अब बेल आइकन दबा लो फेस्बूक पेज़ पर वीडियो देखे तो फॉलो कर लो वीडियो को शेर कर लो और यह आज 31 तारीक है दो हजार तैस में आप या आज रात का कम्मेंट मैं पूरा देखूंगा ठीक है ना अब चाहिए जो भी देख रहा है जहां भी देख रहा है इंडिया पाकिस्तान बंग्रादेश नेपाल साओधी दुबई कतरोमान बहरेन कहीं भी देख रहे हैं खासकर आजमगड़ वाले जो भाई लोग कहीं से भी देख रहे हो तो कोई भी भाई को हेल्प लगा हो मेरे चैनल पर तो कम्मेंट जरूड़ कीजेगा और नया साल तो खर हम लोग का अल्ड़ी आया रखा है बट अब अंग्रेजी का नया साल है तो नया साल आप सब को मुबारक हो क्योंकि ये लास्ट वीडियो है दो हज सारी बाचित कर लेंगे वैसे आप सब ठीक हो बढ़ए हो ठीक ठाक बहुत सारे लोगत परिसान भी हैं कोई कंपशील के पास है कोई बहुत सारी परिसानी के अंदर है कैर सब की परिसानी दूर हो Allah Tiara सबसे सब लोग द्श दुआ कीज़े जरूर ऐक बार में आज में लि जानते हैं सबसे पहले मैं बोलूँगा आप लोग उम्रा हच पे गए हैं क्या अगर नहीं गए हैं तो अगले साल आ रहा है तो इंतजाम कैसे भी करके कफिल से छुट्टी लेकर के जैसा जो भी हो पक्का जाके उम्रा कीजिए और पक्का नियत साफ रखिए और आगे का रखिए और दयस ने एक बियान जारी किया है जो कि मक्का मदीना के मैं बोलूँगा शॉट कोट में हरमें सरीफीयन के जो मैन हैं जो मंतरी है जो देखते हैं मक्का मदीना को जो भी मैन है ठीक है उनका नाम है अब्द and सबस्रहान वो हर चीजों पर धियान रखते हैं कहा जा रहा है कि जो भी लोग उम्रहच पर आते हैं और वो अपना साया टाइम घूमने में दे देते हैं लेकिन जब वो मदीना या मक्का के सामने आके खड़े होते हैं तो अबादत ना करने के बजाए वो सेलफी और वीडियो में बिज होने के बजाए अपना इबादत में वीजी रहे हिंदी में आ रहा है यहां पर तो यह चीज मैंने भी की है बट मैं उम्रह पुरा करने के बाद दोबारा से रेटर्न होके मैंने वीडियो शूट की तो हम लोग ने एक्साइट हो जाते हैं जैसे पहुंच से फट से पर से पहुंच लिजी अच्छे से देख लिजी ये देन दोबारा से रेटर्न आ करके अपना फोट क्लिक कर लीजे सब कुछ कर लीजे क्योंकि जो फॉस्ट इंप्रेशन होता है इस दिल लाश्ट इंप्रेशन होता है और आपको नहीं पता आपके एक मिनट के टाइम से किसी द कि आक मेसे अपिसे चले लिए व been to look at the neur boxes वा ब्यामगेσन तो कि मेरे पास आई है जो कि मक्कम हंदिन्हे वह उम्रा कर की बात है यह जो न्यूज आप देख रहे हैं सविए ने बंग्ला देशी नौकराणी से साधी की, देख लो ध्यान देना आप लो जो मैंने टाइटल लिख आपने चैनल पे अब ल Еще अब और देख रहे हो क्लिन यूज वामने जूज वालेivo हमें कुष्ट है। तो मैंने आपको लो नहीं बनाया क्यूंकि यहाँ पर देख सकते यह साओधी खदामा, नहीं नहीं नहीं, यह बंगलादेशी खदामा है, और यह बंगलादेशी का आदमी है, ठीक है ना? तो अभी यह हस्बंड वाइफ हो गये और यह है इनका कफील, इस निउस में यह है क कि इनकी जो खद्दामा हैं, इनकी खद्दामा साओधी के पास काम कर रही थी, और इनका जो बच्चे लोग है साओधी का, वो इसके खद्दामा के करीबी मतलब की, लगाव नहीं हो जा था, बच्चों से लगाव हो गया था, तो बच्चों से लगाव होने की कारण, तो नौकरानी को तो अपनी लाइफ का आगे सैटल करना है ना तो इन्होंने क्या किया जो लड़का था बंगला देशी लड़का उसको साओधी बुलाया विजा भेच कि उसकी पूरी सादी का खर्चा इन्होंने उठाया ठी कहना साओधी ना केवला के खादमा के शादी का उठाया बलकि उनको घर की भी वेवस्ता की नए जिन्देगी शिरुआत करने के लिए ठीक है यहां पर सौधी ने साधी नहीं क्या सौधी ने खद्दामा के हस्बेंड को अपने देश जो देश था बंगल देश का वहां से बुला करके उसकी शाधी करवाई सौधी के अंदर क्योंकि जो कफील का बच्चा था ना वो बच्चा इस खद्दामा को जाने नहीं दिया मतलब रो रहा था परेशान हो रहा था वो गई एरपोर्ट से बापीस भी आई लेकिन कफील जो है कहा कि इनकी लाइफ को और बेस्ट अफ लग है अगली अपडेट शेयर करूंगा सौधी के अंदर में अठारा हज्जार से जादा अजनवी को गिरफतार किया गया है देखो साल का आखरी दिन और आखरी वीडियो है यह वाली लाश्ट वीडियो है फिर भी मैं आपको अपडेट शेयर कर रहा हूँ ग्यारा हजार पांसो तीन ऐसे कानून उलंगन वाले एकामा वाले होल्डर वाले हैं भाई जो कफील कंपनी से भागे हुए 2023 तो कंप्लेट हो गया 2024 में किया 2024 का कोई गोल किया है आपने नहीं किया न मुझे पता है गोल करेंगे भी नहीं अब मैं सोच रहा हूँ कुछ और भी करने का बट बताओंगा इन्शाला इसी चैनल पर सौर्ट वीडियो अप्रोड करूँगा तो आपको आगे कुछ और पता लगेगा खेर बहुत सारे भाई परिशान हैं अल्ला आप सब की परिशानी को दूर करें अगली अपडेट इस साल इस साल जी इस साल 158 हजार मतलब एक लाक 58 हजार काम करने वाले लोगों की बढ़ोतरी हुई है ठीक है बिचले 2022 में कहा जा रहा है कि जो सफाई वाले काम करने वाले लोग यह का फील कंपनी के अंदर में नहीं सफाई वाले जी सफाई वाले ड्राइवर देख सकते हो घरेलू कामगारों और सफाई कर्मियों की संख्या 6% तक बढ़ गई है जबकि घरेलू ड्राइवरों की संख्या 23,000 से बढ़ कर 1.8 मिलियन हो गया है घरेलू हाउज ड् जबकि मैडम काड़ी चला रही है तब मैंने कहा था ना सबका काम खतम हो जाएगा लेकिन ड्राइवर का काम कभी खतम नहीं होगा साओधी में सबसे ज़्यादा ड्राइवर इंडियन है और साओधी में सबसे ज़्यादा ड्राइवर का दबदबा है लेकिन हमारे ड्राइ हैं मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि इंडियन है सारे सारे देश के मिला करके बट इंडियन सबसे ज्यादा है अगली अपडेट साओधी अरब में अगर आप इंजिनिरिंग का काम कर रहे हो तो आपका लाइसेंस रद्द किया जा सकता है अगर आपका अकामा ओके नहीं होगा तो आपकी इंजिनिरिंग का जो डिरोकमेंट वो औरिजनल नहीं होगा तो आपका जो काम है जो आप कर रहे हैं वो अगर आपका ओके नहीं हुआ तो आपका इंजिनिरिंग का डाटा अगर सही नहीं हुआ तो आपका इंजिनिरिंग जा सकता है दिन आपको फाइन भी लग स कुछ भी हुआ हो तो माफ कीजेगा मिलते हैं अगले साल इंशालला अपने भी ख्याल लखिए अपने फैमिली का भी ख्याल लखिए दूआ मियाद रखिए मैंने तो बहुत कुछ किया है फिलाल थोड़ा बहुत जो आप देख सकते हो आपको व्लॉक चैनल पर दिखी जाए कुछ मोटिवेट वीडियो भी ले आता हूं बट फिर भी आप लोग मेरी बात को नहीं समझते मुझे आप हलके में लेते हो मैं नहीं कहता कि मेरी बात को मानो जरूर क्योंगी वो बात आपके काम की है सो माफी चाहूंगा अगर कोई गल्ती होई दुबारा से वीडियो श हुआ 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 है